Good morning everyone, welcome to civil services study. 14 मार्च हो गई आज जब ये टेस्ट रिकॉर्ड किया जा रहा है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, हिस्ट्री के प्रश्नों की प्रैक्टिस करते हैं, फोकस करेंगे UPPCS पर। तो क्वेश्चन नंबर वन है, औरंगजेब के शासनकाल में जिन सतनामियों ने बगावत करके नारनौल शहर पर अधिकार कर लिया वे अनुयायी थे किसके? कबीर, दादू दयाल, नानक या रविदास? बताइए। यूपीएससी प्रश्न कर लेती है, ठीक है, वो पूछ लेती है कार्यकाल कौन किसके समकालीन था, मुगल बादशाह रख देगी और इनको रख देगी। इसका उत्तर है रविदास, ऑप्शन नंबर डी। तो 1672 में मुगल शासक औरंगजेब के समय सतनामी विद्रोह हुआ था। सतनामियों ने नारनौल शहर पर कब्जा कर लिया था, जो मूलतः रविदास के अनुयायी थे। मदन्ना और अखन्ना निम्नलिखित में से किस राज्य से संबंधित थे? मदन्ना और अखन्ना गोलकुंडा से। तो मदन्ना और अखंडा गोलकुंडा राज्य के दो ब्राह्मण मंत्री थे। 1685 में औरंगजेब ने शहजादा शाह आलम को गोलकुंडा पर आक्रमण करने के लिए भेजा था। उस समय गोलकुंडा का शासक अबुल हसन कुतुब शाह था। अपने शासनकाल के किस वर्ष में अकबर ने अपने साम्राज्य को सूबों में विभाजित किया? अठारहवें, चौबीसवें, बत्तीसवें या चालीसवें? किस वर्ष अकबर ने अपने साम्राज्य को सूबों में विभाजित किया था? चौबीसवें वर्ष। तो देखिए, प्रशासन की सुविधा के लिए सबसे पहले अकबर ने अपने शासनकाल के चौबीसवें वर्ष अर्थात 1580 ईस्वी में संपूर्ण साम्राज्य को बारह सूबों में विभाजित किया था। प्रारंभ में सूबों की संख्या बारह थी, परंतु दक्षिण विजय के बाद सूबों की संख्या में वृद्धि हो गई और अकबर की मृत्यु के समय यानी 1605 तक सूबों की संख्या पंद्रह हो गई थी। क्वेश्चन नंबर फोर पर आ जाइए। निम्नलिखित में से क्या मुगलकालीन जागीरों व जागीरदारों की कार्यवाहियों का विवरण रखता था? बताइए कौन? दीवान ए असल, दीवान ए खालसा, अदल ए जागीर या फिर सवानी निगार? कौन कर देते हैं क्या की जगह? तो देखिए, आदल ए जागीर तो ये भूमि होती थी, तो ये तो एलिमिनेट कर दो। इसका उत्तर है सवानेह निगार, ऑप्शन नंबर सी। तो देखिए, सवाने निगार मुगलकालीन जागीरों व जागीरदारों की कार्यवाहियों का विवरण रखता था। दीवान ए खालसा की बात करें तो एक प्रकार की जागीर थी जो सरकार के प्रत्यक्ष नियंत्रण में थी। अदल ए जागीर एक विशेष प्रकार की भूमि थी।
क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए। निम्नलिखित में से किस गवर्नर जनरल ने यह घोषित किया कि बहादुर शाह की मृत्यु के पश्चात मुगल राजा की उपाधि से वंचित रहेंगे? ये कहा था लॉर्ड कैनिंग ने। तो वर्ष 1856 में लॉर्ड कैनिंग ने यह घोषणा की कि बहादुर शाह की मृत्यु के बाद मुगलों से सम्राट की पदवी छीन ली जाएगी। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन भारत में मजदूर संघ आंदोलन से जुड़े थे? BP Wadia, N M Joshi, Vitthal Bhai Patel, K Kamaraj. K Kamaraj नहीं थे। अब बताइए कौन कौन है। तो तीन को एलिमिनेट कर दो, फिर तो सारा आंसर मिल गया अपने को। ठीक है, विट्ठल भाई पटेल भी हट गए, एन एम जोशी और B P Wadia, option number D है इसका आंसर, केवल एक और दो। तो दिए गए विकल्पों में वी पी वाडिया और एम एन जोशी भारत में मजदूर संघ आंदोलन से जुड़े थे। बी पी वाडिया एनी बेसेंट के सहयोगी थे तथा मद्रास लेबर यूनियन के अध्यक्ष थे। एन एम जोशी ने वर्ष 1920 में अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस का गठन किया था। ये प्रश्न पूछा थंबनेल पर। इनमें से किसने वहाबी आंदोलन को पवित्र युद्ध कहा? वहाबी आंदोलन को पवित्र युद्ध कहने वाला कौन था? Syed Ahmad Barelvi, option number B. तो सैयद अहमद बरेलवी ने वहाबी आंदोलन को पवित्र युद्ध कहा। वहाबी आंदोलन के एक नेता मौलवी अब्दुल अजीज ने यह फतवा जारी किया कि भारत एक दारुल हर्ब है और इसे दारुल इस्लाम बनाने की आवश्यकता है। इसी दौरान बरेलवी ने ब्रिटिश एवं अन्य गैर मुस्लिम सेनाओं के विरुद्ध पवित्र युद्ध में क्षेत्रीय मुसलमानों को सहयोग देने के लिए कहा। ये लाइन फिर से सुन लीजिए। इसी दौरान बरेलवी ने ब्रिटिश मतलब अंग्रेजों और अन्य मुस्लिम सेनाओं के विरुद्ध पवित्र युद्ध में क्षेत्रीय मुसलमानों को सहयोग देने के लिए कहा। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। इलाहाबाद में 1935 में हुई उत्तर प्रदेश किसान कॉन्फ्रेंस के अध्यक्ष निम्नलिखित में से कौन थे? वल्लभ भाई पटेल थे, ऑप्शन नंबर डी। तो इलाहाबाद में 1935 में हुई उत्तर प्रदेश किसान कॉन्फ्रेंस के अध्यक्ष वल्लभ भाई पटेल थे। इस सम्मेलन में वल्लभ भाई पटेल ने एक संकल्प पारित कर जमींदारी उन्मूलन की बात कही थी। कांग्रेस समाजवादी पार्टी का प्रथम सम्मेलन कब हुआ? देखिए, कांग्रेस समाजवादी पार्टी का पहला सम्मेलन हुआ था बम्बई में। ठीक है, कब हुआ था? अक्टूबर 1934 में। तो कांग्रेस समाजवादी पार्टी का प्रथम सम्मेलन अक्टूबर 1934 में बम्बई में हुआ। इस सम्मेलन में पार्टी का संविधान तथा कार्यक्रम निश्चित हुआ और इस पार्टी के महत्वपूर्ण नेता जयप्रकाश नारायण, आचार्य नरेंद्र देव और मीनू मसानी आदि थे।
निम्नलिखित में से वह कौन प्रथम कांग्रेस नेता था जिसने सलाह दी कि देवनागरी लिपि में लिखी हिंदी भारत की राष्ट्रभाषा होनी चाहिए? किसने दी थी ये सलाह? कांग्रेसी तो सभी हैं ये, ठीक है, ये हैं महात्मा गांधी ने कहा था ऐसा। तो महात्मा गांधी ने प्रथम, महात्मा गांधी पहले कांग्रेस नेता थे जिन्होंने सलाह दी कि देवनागरी लिपि में लिखी हिंदी भारत की राष्ट्रभाषा होनी चाहिए। सितंबर 1916 में गांधी जी ने अखिल भारतीय सामान्य लिपि एवं सामान्य भाषा सम्मेलन की अध्यक्षता की, जिसमें उन्होंने हिंदी को राष्ट्रभाषा की सामान्य भाषा का दर्जा देने की वकालत की। वर्ष 1916 में लखनऊ के कांग्रेस अधिवेशन में उन्होंने यह कहा कि राष्ट्रीय प्रश्न राष्ट्रीय भाषा में ही उठाए जाने चाहिए, और तब कहा उन्होंने 1916 में, लेकिन अभी तक हिंदी भारत की राष्ट्रभाषा नहीं है, राजभाषा का दर्जा प्राप्त है इसको संविधान में। क्वेश्चन नंबर 11 पर आ जाइए। The duty of the rich पुस्तक निम्नलिखित में से किसके द्वारा लिखी गई है? मेयो नहीं है, पेरी नहीं है, लिटन नहीं है, यह है स्थानीय स्वशासन का जनक लॉर्ड रिपन। तो duty, the duty of the rich पुस्तक लॉर्ड रिपन द्वारा अठारह सौ बावन में लिखी गई। उन्होंने इस पुस्तक में लोकतंत्र के गुणों की चर्चा की है। क्वेश्चन नंबर बारह पर आ जाइए। अहमदाबाद टेक्सटाइल लेबर एसोसिएशन की स्थापना निम्न में से किसके द्वारा की गई? अहमदाबाद टेक्सटाइल लेबर एसोसिएशन उपरोक्त में से कोई नहीं, क्योंकि इसका उत्तर है महात्मा गांधी। तो अहमदाबाद टेक्सटाइल लेबर एसोसिएशन की स्थापना वर्ष 1918 में महात्मा गांधी के द्वारा की गई थी। नेपाल के साथ अंग्रेजों ने संगौली की संधि कब की थी? नेपाल के साथ अंग्रेजों ने संगोली की संधि की थी 1800 में, लेकिन 1800 में कब? 1816 में। ये इंपॉर्टेंट है प्रश्न, किसी भी पेपर में पूछ लिया जाता है। तो नेपाल के साथ अंग्रेजों ने संगोली की संधि 1816 में की थी। इसे ही सुंगोली की संधि के नाम से भी जाना जाता है। इस संधि से अंग्रेजों को गढ़वाल और कुमायूं के जिले मिले और कंपनी की उत्तरी तथा उत्तर पश्चिमी सीमा जो है वो हिमाचल तक पहुंच गई। इसमें अंग्रेजों को मिला शिमला, मसूरी, रानीखेत, भंडौर और नैनीताल। वर्तमान में नैनीताल उत्तराखंड में है, रानीखेत उत्तराखंड में है, मसूरी उत्तराखंड में है और शिमला है हिमाचल प्रदेश में। सारे के सारे ठंडे एरिए हैं, तो ठंडी जगह से ही आते थे अंग्रेज। भारत में इनको गर्मी लगती थी, तो अधिकतर हेडक्वार्टर इन्होंने ठंडी जगह पर ही बनाए थे अपने। मसूरी में बना के चले गए I S academy. Question number fourteen पर आ जाइए। भारत में पहली भारतीय सिविल सेवा परीक्षा वर्ष 1922 में निम्नलिखित में से कहाँ हुई थी?
1922 से पहले लंदन में होती थी, लेकिन 1922 में जो है भारत में भी हुई और लंदन में भी हुई, दोनों जगह पर परीक्षा दी गई विद्यार्थियों के द्वारा। और भारत में दी गई थी ये इलाहाबाद में, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए, वर्तमान का प्रयागराज। तो भारत में पहली भारतीय सिविल सेवा परीक्षा वर्ष 1922 में हुई और इससे पहले जो है परीक्षा केवल लंदन में आयोजित की जाती थी, लेकिन वर्ष 1922 में यह लंदन एवं इलाहाबाद दोनों जगह एक साथ आयोजित हुई। क्वेश्चन नंबर 15 पर आ जाइए। भारतीय प्रेस आपातकालीन शक्तियां अधिनियम निम्नलिखित में से किस वर्ष में पारित किया गया? उन्नीस सौ उन्नीस सौ तो सब है, इकतीस, बत्तीस, तैंतीस, चौंतीस। भारतीय प्रेस आपातकालीन शक्ति अधिनियम, भारतीय प्रेस आपातकालीन शक्तियां अधिनियम किस वर्ष पारित हुआ? 1931, 1931। तो भारतीय प्रेस आपातकालीन शक्ति अधिनियम 1931 में पारित किया गया। इस अधिनियम ने 1910 के प्रेस संबंधी अधिनियम को फिर से लागू कर दिया। तो ये हिस्ट्री के मॉडर्न हिस्ट्री से रिलेटेड कुछ 15 प्रश्न थे, इनकी प्रैक्टिस एक बार कर लीजिएगा। धन्यवाद। इस पूरी की पूरी टेस्ट सीरीज़ की प्लेलिस्ट बना रखी है हमने, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर 1 से लेकर 270 तक पहुँच सकते हो, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। Civil Services Study के Telegram चैनल से जुड़ जाइएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है।